नमस्कार, Aditi ki Pathshala पर आप सभी का स्वागत है। मैं रिपुसूदन चौबे Aditi ki Pathshala पर आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज हम मध्यकालीन भारत के इतिहास के विषय में अध्ययन करेंगे। मध्यकालीन जो इतिहास है वो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण बिंदु है। इस पर हमें बहुत लंबे समय से चर्चाएँ करनी है, लंबा इस पे चर्चा है, क्योंकि यहाँ से जो प्रश्न पूछे जाते हैं वो बहुत ही कंफ्यूजिंग प्रश्न होते हैं, बहुत ही उसमें कंफ्यूजन होता है। जैसे पहले प्रश्न को ले लीजिए कि भारतीय मध्यकालीन इतिहास में 750 से 1200 ईस्वी के मध्य जो काल है वो किस काल के नाम से जाना जाता है? तो इसे राजपूत काल कहते हैं। किस काल के नाम से जानते हैं इसे? राजपूत काल। अगले प्रश्न की तरफ चलें कि 712 में सिंध पर जब अरबों ने आक्रमण किया तो उस समय वहां का शासक कौन था? तो दाहिर था, जो एक सिंधी ब्राह्मण था। अगला जो प्रश्न है कि जजिया कर लगाने का श्रेय मोहम्मद बिन कासिम को दिया जाता था, उसे किस वर्ग पर कर नहीं लगाया? तो ब्राह्मणों पर उसने कर नहीं लगाया था जजिया। अगला जो प्रश्न है कि किस ग्रंथ में उल्लेख के आधार पर यह माना जाता है कि मलेच्छों के अत्याचार से त्रस्त होकर महर्षि वशिष्ठ ने अत्याचारियों के विनाश हेतु आबू पर्वत पर एक यज्ञ किया और यज्ञ कुंड से चार राजपूत कुल परमार, चालुक्य, सोलंकी, प्रतिहार का जन्म हुआ। तो यह पृथ्वीराज रासो जिसे चंद्रबरदाई ने लिखा था उसमें उल्लेख मिलता है। ढिल्लिका यानी दिल्ली नगर की स्थापना किसने की? तो तोमरों ने दिल्ली नगर बसाया था 900 से 1200 ईस्वी में। वह शासक का नाम बताइए जिसने विजय स्तंभ victory of tower of victory का निर्माण कराया। तो राणा कुंभा ने 1440 से 1448 के बीच जो है चित्तौड़गढ़ में विजय स्तंभ बनवाया। अगला प्रश्न कि भारत निम्नलिखित में से भारत पर पहली बार आक्रमण करने वाले कौन थे? तो अरब थे, जैसे मोहम्मद बिन कासिम जो ईरान का गवर्नर था वह 1712 में भारत पर आक्रमण किया। अगला प्रश्न, पृथ्वीराज रासो निम्नलिखित में से किसने लिखा है? तो आप सभी लोग जानते हैं चंद्रबरदाई जो पृथ्वीराज चौहान का एक दरबारी कवि था उसने लिखा है। अगला प्रश्न, मेल बताइए। तो इसमें जो देखिए मेल है, प्रतिहार कन्नौज में पाए जाते थे, चंदेल जो है वो खजुराहो, परमार जो थे वो धार में पाए जाते थे और सोलंकी या जो चालुक्य थे वो अहिलवाड़ा में पाए जाते थे। अगले प्रश्न की तरफ चलें कि 1100 में निर्मित मंदिर जो भुवनेश्वर के अन्य मंदिरों पर प्रधानता रखता है उसे क्या कहते हैं? तो लिंगराज मंदिर जो था वहाँ पर जो 617 से छह सौ सत्तावन में बनाया गया था, यह 1400 वर्षों से अधिक पुराने मंदिर यहाँ पाए जाते हैं, तो यह सबसे प्राचीन मंदिर है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ अगला जो हमारा प्रश्न है वह यह पूछ रहा है कि दिलवाड़ा मंदिर कहाँ है? दिलवाड़ा मंदिर कहाँ है? तो माउंट आबू में दिलवाड़ा मंदिर है, जिसे भीमसेन प्रथम ने 1031 में बनवाया था। अगले प्रश्न की तरफ, खजुराहो स्थित मंदिरों का निर्माण किसने कराया? तो खजुराहो में जो मंदिर थे वो चंदेलों के जो राजपूत थे, यानी जो चंदेल राजपूत थे, उन्होंने कराए थे और यह दसवीं से लेकर ग्यारहवीं शताब्दी में इसका निर्माण कराया गया था। यहाँ पर चौंसठ योनियों का जो मंदिर है, विष्णु का जो मंदिर है, वो बहुत प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न, विजय स्तंभ कहाँ है? तो आप सभी लोग जानते हैं चित्तौड़गढ़ में है, जिसे राणा कुंभा ने बनवाया था। लिंगराज मंदिर की नींव किसने रखी थी? तो ययाति केसरी जो थे उन्होंने लिंगराज मंदिर की नींव रखी थी। इस मंदिर की विशेषता क्या है? यह मंदिर वर्गाकार है, यानी यह मंदिर जो है वो वर्ग के आकार का है, ऐसे वर्गाकार, यानी इसकी चारों भुजाएं बराबर हैं। तो यह वर्गाकार यानी 150 मीटर वर्गाकार है और इसके कलश की जो ऊंचाई है वो 40 मीटर है। अगला जो प्रश्न है, शोभनाथ मंदिर पर 1025 में महमूद गजनवी ने आक्रमण किया तो उस समय गुजरात का शासक कौन था? तो भीमदेव फर्स्ट जो था वो गुजरात का शासक था। अगला जो प्रश्न है, हिंदू विधि एक पुस्तक लिखी गई जिसका नाम मिताक्षरा था, तो इसे किसने लिखा? तो विज्ञानेश्वर ने लिखा। कब लिखा? 1076 से 1126 के बीच, जब विक्रमादित्य चालुक्य के रा, राज्य में वो रहता था तभी उसने लिखा। ब्लैक पैगोडा क्या है? तो कोणार्क जो मंदिर है उसे ब्लैक पैगोडा के नाम से जानते हैं। अगले प्रश्न की तरफ, सूचीबद्ध प्रश्न है ये। तो चौहान अजमेर से संबंध रखते थे, ध्यान से समझिएगा। गढ़वाल या राठौर जो थे वो कन्नौज से, गुहिलौत या सिसोदिया ये भी एक राजपूत थे, ये चित्तौड़ से संबंध रखते थे, और कलचुरी या हैहय जो था वो त्रिपुरी से संबंध रखते थे। राजस्थान के इतिहास में प्रेरणा किसे कहते हैं? तो कर्नल टाड को, जो ईस्ट इंडिया कंपनी का अधिकारी था, जेम्स टाड या कर्नल टाड, इसे प्रेरणा के नाम से जानते हैं। प्रेरणा शब्द का यूज किया, राजस्थान शब्द का यूज उसी ने सबसे पहले किया था। और अगला और लास्ट प्रश्न हमारा है कि वही रिपीटेड प्रश्न है, तो चौहान का संबंध किससे है? तो यहाँ पर हमारे 20 प्रश्नों की श्रृंखला समाप्त होती है। अगले प्रश्न में हम आपसे, अगले श्रृंखला में आपसे मिलते हैं। वीडियो थोड़ा छोटा बना है, अगले में हम व्याख्या के साथ उपस्थित होंगे। वीडियो कैसा लगा लाइक और कमेंट अपने ज़रूर बताइएगा, और चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लीजिए Aditi ki Pathshala को, ताकि आपको नए नए वीडियोस मिलते रहें। अगले वीडियोस में हम 50 प्रश्नों की श्रृंखला के साथ उपस्थित होंगे।